अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुवैत से आज की इम्पोर्टेंट खबर है। कुवैत रेसिडेंसी मामलों के सामान्य प्रशासन ने हावली गवर्नमेंट में एक अभियान के दौरान चौंतीस रेसिडेंसी उल्लंघनकर्ताओं को गिरफ्तार किया है। कुवैती सुरक्षा मीडिया डिपार्टमेंट ने कहा कि इस अभियान के दौरान ग्यारह प्रवासियों की गिरफ्तारी हुई। कुवैत नगर पालिका द्वारा पाँच उल्लंघन दर्ज किए और Kuwait public authority for man power द्वारा नौ उल्लंघन दर्ज किए। बताया कि एक और अभियान में अधिकारियों ने 26 उल्लंघनकर्ताओं को गिरफ्तार किया और छह लोगों को नकली नौकरानी कार्यालय चलाने के आरोप में गिरफ्तार किया। साथ ही कुवैत में एक और नया कानून पास किया है। बताया है कि खुली बालकनी में कपड़े टांगने पर आप लोगों को 500 केडी तक का जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। कुवैत में रह रहे नागरिक और प्रवासी अपनी खुली बालकनी में कपड़े नहीं सुखा सकते, क्योंकि वो कपड़े बाहर रोड पर से यूं ही दिखाई देते हैं। अगर आप लोग इसका उल्लंघन करते हैं तो आप लोगों को 500 केडी जुर्माना देना होगा, क्योंकि ये कानून पास हो चुका है। इस कानून में ये भी बताया कि फुटपाथों, सड़कों, चौकों, प्राइवेट स्थान, गवर्नमेंट स्थान और बारबेक्यू को भी प्रतिबंध किया है, लेकिन शर्त है कि इसका विशेष रूप से उल्लेख किया गया हो। जो कोई भी इस आदेश का उल्लंघन करता है उसे कम से कम 2000 दिनार और 5000 से ज़्यादा दिनार के जुर्माने से दंडित किया जाएगा। साथ ही कुवैत में इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट एक व्यक्ति की तलाश कर रहा है, जिस पर आरोप है कि उसने एक नागरिक और उसकी वाइफ को चाकू से मार दिया। मिली जानकारी के अनुसार आरोपी ने सलमिया इलाके में पब्लिक स्ट्रीट पर एक व्यक्ति को चाकू से मार दिया। ऐसा माना गया है कि दोनों पक्षों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हुआ था, जिसके बाद आरोपी ने चाकू निकालकर दोनों को मार दिया। कुवैत के सुरक्षा अधिकारियों ने तुरंत दोनों को अस्पताल पहुंचाया, जहां उनकी स्थिति ठीक है। अधिकारियों ने कहा कि आरोपी की जांच चल रही है। इसके अलावा इस घटना का एक वीडियो भी तेजी से वायरल हो रहा है। तो दोस्तों, ये थी कुवैत से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों, कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।